अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन तंदूरी रेशा कबाब। आप इसे ये भी कह सकते हैं या फिर आप इसे chicken tikka resha kebab भी कह सकते हैं। तो ये देखिए क्या बढ़िया सी मज़ेदार सी दिख रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेशा कबाब बनाते हैं आज के। चलिए, मैंने इसे kothmir pudiney ki chatni के साथ सर्व किया है। वैसे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। 300 ग्राम चिकन बोनलेस की चर्बी निकाल लीजिए, मीडियम पीस कर लीजिए, 2-3 पानी से धो के नितार कर एक Pateeli में डाल दीजिए। वैसे मैं थाई पोर्शन लेती हूँ, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। 2 टेबलस्पून तंदूरी मसाला डाल दीजिए, रेडीमेड चाहे तो रेडीमेड, घर का भी डाल सकते हैं। चुटकी भर नमक, 1.5 टेबलस्पून सिरका डाल दीजिए, आप 2 टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। 1/4 कप या आधे कप जितना पानी, मैंने आधा कप डाला है पानी। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर लाल फूड कलर, 1/8 छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आप 1/4 छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं काली मिर्चों का पाउडर। मिक्स कर लीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाता है, स्लो आंच करके ढक कर इसे कुछ देर तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती। चलिए चिकन हो चुकी है, चूल्हा मैंने कर दिया है बंद और आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी सॉस रखा है क्योंकि फ्लेवर आता है इसका चिकन के अंदर, इसका सॉस के अंदर फ्लेवर आ गया चिकन का। और ये जो फ्लेवरफुल जो थिक ग्रेवी जो रहती है ना, ये अभी जब हमारे इसके अंदर जाएगी ना कटलेट्स के अंदर, तो बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो मैंने उसका चूल्हा कर दिया बंद और कम्प्लीटली ठंडा हो जाने दीजिए। उसके बाद इसे मैं सीख के अंदर डाल देती हूँ। आप चाहें तो आप ये फोक है ना, उसकी मदद से डायरेक्टली गैस के ऊपर एक एक करके ग्रिल कर लें, या फिर आप चिमटे से एक एक ये लें चिकन पीस और उसे डायरेक्टली चूल्हे के ऊपर फास्ट आंच पर उलट पलट करते हुए ग्रिल कर लें। पर मेरे पास ये है इसीलिए जिसे हम सीख कहते हैं, तो मैं इसमें एक ही सीख में सारे समा जाएंगे, 300 ग्राम तो है ही। इन्हें डालकर मैं इसे डायरेक्टली चूल्हे के ऊपर ग्रिलिंग प्लेट रख कर इसे ग्रिल कर लेती हूँ। चारों ओर से ग्रिलिंग स्पॉट्स आ जाएं। ये देखिए कितने बढ़िया से ग्रिल हो चुके हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। मज़ेदार से एकदम लग रहे हैं ना टिक्के बन गए हैं घर में बाजार जैसे। अच्छा, अब इन्हें मैं क्या कर रही हूँ, एक प्लेट के ऊपर आप रख के कर सकते हैं, थाली के ऊपर रख के करिए, मैं बोर्ड के ऊपर रख के इन्हें छुरी की मदद से इस तरीके से बारीक काटते जा रही हूँ। अब ये मैं यहाँ पर ऐसे कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथों की मदद से श्रेड कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो आप इन्हें ये जो आते हैं ना Chopper, उसमें डालकर ब्लेंड कर सकते हैं। लेकिन मुझे Chopper वाली चीज़ें चिकन मैंने कभी किया नहीं है तो मैं वो नहीं करती, मैं हमेशा इस तरीके से काट लेती हूँ।
ये श्रेड करे हुए चिकन तंदूरी कहिए, टिक्का कहिए, उसको आप एक प्लेट में डाल दीजिए। तीन मीडियम साइज़ के आलू डाल दीजिए बॉईल करे हुए। यहाँ पर ये जो साइड पर मसाला रखा है ये सारा डाल दीजिए। थोड़ा आलू डालिए ये जो बर्तन के अंदर, उसमें इस तरीके से घुमाते जाएं, अच्छे से मिक्स कर लें, तो जो भी मसाला लगा हो ना बर्तन के अंदर का, वो सारा आलू में आ जाए, फिर आपकी प्लेट के अंदर डाल दीजिएगा। यहाँ पर मैंने आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच मैंने नमक डाला है, वो भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए और आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए। गरम मसाला पाउडर आप ज़्यादा डाल सकते हैं, बट मैं हमेशा कम डाल रही हूँ क्योंकि गर्मी का भी टाइम है, रोज़े में भी होते हैं। और अब यहाँ पर ना मैंने दो ब्रेडों का किया है, लेकिन आप सिर्फ एक ही ब्रेड का कीजिएगा, मुझे दूसरी चीज़ में भी डालना है तो मैंने एक साथ ही कर लिया है। बस दो ब्रेडों का कुछ नहीं, ज़्यादा थोड़े से ऐसे हार्ड हार्ड कट्ठे लगे ना मुझे जो बाहर के एजेस, तो उन्हें मैंने थोड़ा सा निकाल कर साइड पर रख दिया। अब इस ब्रेड को तोड़ दीजिए और थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस तरीके से एकदम बन जाए तो ये मैं आधा ये जो मिक्सचर के अंदर डाल देती हूँ, क्योंकि आधा मैंने आपसे कहा था कि मैं एक ब्रेड का इसमें डालना है, एक ब्रेड का मैं दूसरी चीज़ में डाल रही हूँ। सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैं थोड़ी सी प्याज डाल रही हूँ बारीक कटी हुई एक मीडियम साइज़ की, थोड़ा सा kothmir यानी कि हरा धनिया फिर से डाल रही हूँ और बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अगर कुछ कम लगे तो एडजस्ट कर लीजिए, नमक एडजस्ट कर लीजिए। मैंने स्पाइस कम रखा है तो आप चाहें तो चिली फ्लेक्स आधी चम्मच के बजाय एक चम्मच डाल सकते हैं और आप थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरी मिर्च या फिर कुटी हुई हरी मिर्च डाल सकते हैं। मैं ज़्यादा स्पाइसी नहीं बना रही हूँ, इसके लिए मैं नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए एकदम जो चिकन के रेशे रेशे दिख रहे हैं आपको, आप देख सकते हैं। तो बस यही है chicken resha kebab. अब इसमें आप थोड़ा सा हाथों को तेल की मदद से ग्रीस कीजिए, एक मीडियम पोर्शन लीजिए मिक्सचर का और इस तरीके से पहले बॉल बना के फिर चपटा करते जाएं और उसे साइड पर रख दें। इसी तरीके से सारे बना लें। आप बहुत बड़े-बड़े बनाएंगे कटलेट्स तो कम बनेंगे और मैं मीडियम साइज के बना रही हूँ तो ये इतने बने हैं, तकरीबन तेरह बने हैं। अब एक बाउल के अंदर एक अंडा डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक और काली मिर्च डाल दीजिए और दो तीन टेबलस्पून जितना दूध डालकर मिलाकर इसे साइड पर रख दीजिए। अब ये हैं हमारे कटलेट्स, ये ब्रेड क्रम्स है और अंडा है वो फेंटा हुआ। सबसे पहले हमारे कटलेट कहिए या कबाब कहिए उसे अंडे में उलट पलट कर दें अच्छे से और उसके बाद हमारे ये जो ब्रेड क्रम है उसे उलट पलट करते जाएं और ये बन गया हमारा एक कबाब। इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे मैंने बना लिए, वार लिए। अच्छा, आप चाहें तो इसे स्टोर करके फ्रीज करके रख के खा सकते हैं। इसे आप थोड़ा अलग-अलग सेपरेटली रखिए एक प्लेट के अंदर और इसे फ्रीज़र के अंदर एक घंटे के लिए रहने दीजिए। जब अच्छे कड़क हो जाए एक घंटे के बाद तो इन्हें एयरटाइट कंटेनर या जिपलॉक बैग के अंदर डालकर इसे फ्रीज़र के अंदर रख दें। फिर से जब भी मन करे थॉ करें, निकालें, थॉ करें और खाएं। आप इसे दो हफ्ते तक रख के खा सकते हैं।
और मैं अभी ही बना रही हूँ तो मैंने यहाँ तेल चालू कर दिया है फास्ट आंच पर, अच्छा गर्म हो जाए तो इसको मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारे ये जो कबाब कहिए, कटलेट कहिए, इन्हें डाल दीजिए। और कुछ सेकंड्स के बाद इसे उलट पलट करते जाएं और लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल लीजिएगा। आप चाहें तो टिश्यू पेपर के ऊपर चाहें तो रखें, बट मैं यूजुअली आजकल टिश्यू पेपर के ऊपर नहीं रख रही हूँ और छन्नी के ऊपर डालती हूँ, सो दैट उससे और crispy रहते हैं, टिश्यू पेपर के ऊपर सॉगी हो जाते हैं। तो चलिए ये मैंने निकाल लिया, अब आप बैचेस में इसे फ्राई कर लीजिएगा। तो ये बन गए हमारे chicken tandoori tikka resha kebab, बहुत ही बढ़िया मज़ेदार डिलीशियस बनते हैं। ऐसे ही मैंने कुछ ramzan ki recipes मेरे चैनल पर अपलोड किए, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इनफैक्ट पूरा प्लेलिस्ट ही है, चटनी की recipe भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है और ग्रेवीज़ की रेसिपीज़ भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। नमक और मिर्च अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। मैंने हरी मिर्चियाँ डाली ही नहीं है, आप चाहें तो आधी छोटी चाय की चम्मच कूटी हुई या पीसी हुई डाल सकते हैं। चिली फ्लेक्स भी आप एक छोटा चाय का चम्मच डाल सकते हैं। ये देखिए माशाल्लाह क्या बढ़िया लग रहे हैं, लग रहे हैं ना रेशा कबाब हमारे चिकन टिक्का टाइप्स, और डिलीशियस है ना, इतने मज़ेदार है कि आपको बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह खा के, बना कर भी आएगा इंशाल्लाह।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप ये वाली recipe बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। Recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।